नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने channel study with Avnish sir में। और आज मैं आपको बताने वाला हूँ एक लेटेस्ट BreakingNews, और ये बहुत ख़ास खबर है आपके UPTET 2018 के आयोजन के संबंध में। और जैसा कि ये देख पा रहे हैं हम, एक लेटर अभी आ, मीडिया में सर्कुलेट हुआ है, जिसमें प्रेषक जो है चंद्रशेखर विशेष सचिव उत्तर प्रदेश शासन ने ये पत्र लिखा है, कथित पत्र लिखा है। इसकी सत्यता की पुष्टि मैं नहीं कर रहा हूँ, इसको मैं वेरीफाई नहीं कर रहा हूँ कि ये सही है या गलत है, ठीक है। ये तो कल के पेपर में आके ही पता चलेगा, लेकिन जैसा कि अभी हम देख पा रहे हैं तो लेटर ठीक ठाक ही लग रहा है, यानी ये संभावना है कि ऐसा हो हुआ हो, क्योंकि मैं आपको बता देता हूँ कि <clears throat> इस परीक्षा का जो समय है वो बदला गया है, टीईटी की परीक्षा का समय बदला गया है। और देखते हैं इसमें क्या लेटर में लिखा हुआ है, आप देखिए, खुद भी देख सकते हैं। कि निदेशक राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद उत्तर प्रदेश लखनऊ को प्रेषित किया गया है। और दूसरा दूसरा जो प्रेषित है ये सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी उत्तर प्रदेश अली इलाहाबाद को। और जैसा कि हम देख पा रहे हैं लेटर में जो है डेट जो है तेरह नवंबर 2018 की इसमें डाली गई है। तो हो सकता है कि ये लेटेस्ट अपडेट हो, सही हो। तो उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा UPTET 2018 के आयोजन के संबंध में, ठीक है फ्रेंड्स, ये लेटर है। आगे देखते हैं उसमें और क्या दे रखा है। <laughs> उत्तर प्रदेश की जो पात्रता उपर्युक्त विषयक सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी उत्तर प्रदेश इलाहाबाद के पत्र संख्या ये टीईटी 2018 दिनांक बारह ग्यारह अठारह दो हज़ार अठारह जो निदेशक S C E R T को भी संबोधित है का कृपया संदर्भ ग्रहण करें। इस संबंध में मुझे ये कहने का निर्देश हुआ है कि आपके प्रस्ताव अनुसार दिनांक अठारह ग्यारह दो हज़ार अठारह उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा की द्वितीय पाली में, द्वितीय पाली में खास बात यह फ्रेंड्स, ये द्वितीय पाली में की यानी जूनियर का जो एग्ज़ाम होने वाला है, आयोजित होने वाली उच्च प्राथमिक की उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा में 30 मिनट की वृद्धि करते हुए उक्त पाली की परीक्षा का मध्याह्न दो तीस से पाँच बजे के स्थान पर मध्याह्न तीन बजे से पाँच तीस बजे तक कराए जाने हेतु शासन द्वारा सम्यक विचारोपरांत निम्नलिखित संशोधित परीक्षा कार्यक्रम समय सारणी अनुमोदित अनुमोदन प्रदान किया जाता है। और इसका टाइमिंग देख लेते हैं कि जो प्राथमिक स्तर का पेपर है वो तो अपने सही समय पे होगा, जो पूर्व निर्धारित समय है दस से साढ़े बारह बजे, लेकिन जो जूनियर का पेपर है उच्च प्राथमिक कक्षा छः से आठ का पेपर है वो तीन बजे से साढ़े पाँच बजे के बीच में कराए जाने का इसमें आदेश हुआ है। तो ये BreakingNews है फ्रेंड्स, कृपया तदनुसार अग्रिम कार्रवाई करें। और इस पर ये विशेष सचिव के सिग्नेचर वगैरह डेट वगैरह डली हुई है, तो ऑथेंटिक ही लग रहा है। फिर भी कल पेपर में आने की इसकी जो है तब तक इंतजार देखिए फ्रेंड्स, पढ़ते रहिए और बिना किसी टेंशन के, किसी प्रेशर को लिए हुए कितना पढ़ा कितना नहीं पढ़ा, कुछ और पढ़ लेते, कुछ कम पढ़ा है, जितना भी पढ़ा है आपने सही पढ़ा है। अभी दो तीन दिन है, अभी और थोड़ा सा जोर लगाइए, धैर्य बनाए रखिए, हिम्मत को टूटने मत दीजिए, ठीक है। एग्ज़ाम अच्छा होगा, भगवान पर भरोसा रखिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो कोई और नया अपडेट, और हाँ एक और ख़बर है शायद, लेकिन ये आपके काम की होने वाली है भी नहीं भी और नहीं भी आपको मुझे बतानी चाहिए, लेकिन फिर भी जहाँ तक मुझे जानकारी मिली है कि किसी का कोई एक कोई एडवोकेट है जो कि एग्ज़ाम भी देने जा रहे थे, ठीक है, कोई कैंडिडेट है किसी का, ये कथित रूप से जानकारी आई है कि उसका प्राइमरी का और जूनियर का जो सेंटर काफ़ी डिस्टेंस पर पड़ा है, तीस चालीस किलोमीटर के अंतर पर, तो शायद कोई रिट वगैरह भी T U P T E T दो हज़ार अठारह के एग्ज़ाम के ऊपर डाली गई है। और कल या परसों में शायद कुछ इसका नया लेटेस्ट अपडेट आए। 99% तो एग्ज़ाम हो गई अपनी निश्चित डेट पर, हो सकता है एक परसेंट चांस कुछ इधर उधर, लेकिन फिर भी आप दिमाग में रखिए कि आपको एग्ज़ाम देना है बिना किसी भटकाव के, आप अपनी तैयारी करते रहिए, एग्ज़ाम होगा, ठीक है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, एक नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे, कुछ इंपॉर्टेंट बातें पढ़ेंगे। गुड नाइट, थैंक यू, धन्यवाद।